Hello and I welcome you all, मैं हूं Dhananjay. क्या हो अगर किसी भी देश का ऑलमोस्ट 90% या उससे भी अधिक electricity generating power plants बंद हो जाए। मैं बात कर रहा हूं यूक्रेन का। लगभग ढाई साल से ऊपर हो चुके हैं russia ukraine war का, और अब यूक्रेन को इतना ज्यादा नुकसान हो गया है कि शायद यूक्रेन कभी भी उस नुकसान का भरपाई नहीं कर पाएगा। ऑलमोस्ट 90% या इससे भी अधिक electricity generating power plants जो यूक्रेन में ऑपरेट हो रहे थे वो सारे आज के डेट में बंद हो चुके हैं। और इसके बाद ऑलमोस्ट एक सवाल जो हर कोई अब प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की से पूछ रहा है कि अब तुम कब करोगे समर्पण। ये हमारे सामने जो मैप है ये लगभग डेढ़ साल पुराना मैप है, जहां पे आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट 20 या 25% जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन था यूक्रेन का वो ऑलरेडी आज के डेट में Russia के कंट्रोल में है। और लेटेस्ट अगर आप बात करेंगे तो बहुत हद तक चांसेस है कि ऑलमोस्ट 30 से लेके 35% जो यूक्रेन का एरिया है वो आज के डेट में Russia के कंट्रोल में आ चुका है। ये सारे जो एरियाज थे वो यूक्रेन के इंडस्ट्रियल एरियाज थे। तो इसका मतलब ये भी होता है कि जो सबसे अधिक रेवेन्यू जनरेट हो रहा था या किया जा रहा था यूक्रेन के लिए वो इन्हीं सब एरिया से किया जा रहा था। मतलब ये होता है कि यूक्रेन के पास आज के डेट में उसका जो सबसे मोस्ट रेवेन्यू जनरेटिंग करने वाला एरियाज था वो सभी कुछ आज के डेट में Russia के अंडर में आ चुका है। तो यहां से भी आप अंदाजा लगा लीजिए कि आज के डेट में यूक्रेन को कितना नुकसान हो गया है। जैसे कि भारत में भी होता है कि नवंबर के महीने से लेकर टिल फरवरी लास्ट तक हम ये मान के चलते हैं कि इंडिया में विंटर रहता है, खास करके मैं नॉर्थ इंडिया की बात कर रहा हूं, तो वैसे ही कुछ यूक्रेन के बारे में भी कहा जाता है। इनफैक्ट यूक्रेन में तो टेम्परेचर माइनस में चला जाता है। तो ये भी एक सबसे बड़ा वजह है कि क्यों अब बढ़ चढ़कर electricity या एनर्जी की रिक्वायरमेंट के बारे में बात होनी शुरू हो गई। यूक्रेन के प्रेसिडेंट का नाम है ज़ेलेंस्की और इनके Prime Minister का नाम है डेनिस। इन्होंने ऑफिशियली ये चीज को एक्सेप्ट किया कि ऑलमोस्ट जितने भी यूक्रेन के thermal power plants थे वो सभी खत्म हो चुके हैं, जिसके बारे में ये कहा जा रहा है कि Russia उन सब एरियाज को जानबूझ के बॉम्ब किया। तो किसी भी जगह पे अगर अब वॉर होता है तो आप इस चीज को मान के चलिए कि सामने वाला देश यानी कि जो आप पे अटैक करेगा वो आपके एसेट्स के ऊपर अटैक करेगा। यही चीज जो मिडिल ईस्ट में हो रहा वहां पे भी हमें देखने को मिल रहा और यही चीज यूएस भी करता और यही चीज यूक्रेन भी बहुत हद तक किया है। लेकिन क्योंकि यूक्रेन कहीं पे भी स्टैंड नहीं करता है Russia का, तो इसीलिए जो आज का पोजीशन है यूक्रेन का वो कुछ ऐसा आपको पढ़ के लगेगा कि Russia कितना गलत कर रहा है यूक्रेन के साथ। लेकिन इसी प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की का अगर आप बॉडी लैंग्वेज देखते इस वॉर के शुरू होने के पहले, तो वो इतने एग्रेसिव और इतने ओवर कॉन्फिडेंट हैं कि जिनको देख के लग रहा था कि वो Russia को तो बस एक सप्ताह के भीतर ही हरा देंगे। और सबसे अजीब बात है कि ना ही तो प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की ना ही तो इनके जो क्लोज एसोसिएट्स हैं वो ये मानने को तैयार ही नहीं है कि यूक्रेन को इतना नुकसान हो गया जिसका भरपाई भी अब नहीं किया जा सकता। एक तरफ तो इनका ये मानना है कि ऑलमोस्ट 90% या उससे भी अधिक जो electricity generating power plants थे वो खत्म हो चुके हैं, लेकिन इनको अभी भी लगता है कि ये इतने सारे जनरेटर्स अवेलेबल करवा देंगे कि वो एक प्रॉपर सब्सटीट्यूट बन जाएगा thermal power plants का। तो ये चीज़ सुन के भी आपको बहुत ही ज़्यादा अजीब लगेगा। तो इस चीज को आप किस तरीके से ग्राउंड में इंप्लीमेंट करेंगे, ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल है। चाहे हम बात कर ले प्रेसिडेंट जेलेंस्की के बारे में या इनके जो एसोसिएट्स होंगे, उनको तो हार्डली कोई परेशानी होगा क्योंकि वो अपने पर्सनल पावर जनरेटर को कैरी कर सकते हैं। लेकिन जो कॉमन सिविलियंस होंगे यूक्रेन का, उनके लिए काफी मुश्किल हो जाएगा क्योंकि यूक्रेन में जो ठंड है वो माइनस में जाता है। तो अगर कोई भी देश एक फुल फ्लेज वॉर में होता है तो सबसे अधिक जो परेशानी होती है वो उस देश के कॉमन सिविलियंस को ही होती है। और वैसे भी किसी भी देश के लिए मौसम का मार को झेल पाना बहुत मुश्किल होता है। इनफैक्ट जो बड़ी बड़ी इकॉनमीज है वहां पे भी विंटर के टाइम पे लोग काफी परेशानियों का सामना करते हैं। नॉर्मली जो बॉडी का इम्यूनिटी होता है वो भी घट जाता है। समर के टाइम में आप ऑलमोस्ट कहीं पे भी आप रात गुजार सकते हैं, जो कि एक बहुत ही आंखों देखी बात है। लेकिन वहीं पे अगर बात किया जाए विंटर के बारे में तो सिचुएशन कंप्लीट तरीके से अपोजिट हो जाता है। रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर करवाने के पीछे तीन से चार देशों का एक बहुत ही एक्टिव पार्टिसिपेशन है। पहला है यूके, दूसरा है यूएस, तीसरा है फ्रांस और बहुत हद तक जर्मनी भी है। और आज के डेट में ये सभी देश ऑलमोस्ट जो प्रोमिसेस किए गए थे प्रेसिडेंट जेलेंस्की को, अपने सभी प्रोमिसेस से वो पीछे आ रहे हैं। और साथ में मल्टीपल ऐसे रिपोर्ट्स पब्लिश हो रहे हैं जहां पे बताया जा रहा कि वो सभी देश जो कल तक यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे थे, उनका सपोर्ट आज के डेट में ड्रास्टिकली घट चुका है। और ये अब सभी को ये मानना शुरू कर दिए हैं कि ऑलमोस्ट जो यूक्रेन है वो on the verge of collapse है। और साथ में यूक्रेन कुछ इस तरीके से कोलैप्स करेगा कि वहां से वो वापस आ भी ना पाए शायद, क्योंकि यूएसए के बाद सबसे अधिक वेपन देने वाला देश जर्मनी है। तो इन्हीं सब देशों को कन्विंस करने के लिए मिस्टर जेलेंस्की लगे हुए हैं और इनके पास या ये हाइपोथेटिकली पता नहीं ये कौन सा एक विक्ट्री प्लान को बनाया है, जिस विक्ट्री प्लान को लेके ये अलग-अलग देशों को दिखा रहे हैं और उनको समझा रहे हैं और उनसे ये उम्मीद कर रहे हैं कि वो देश उनको बढ़ चढ़कर वेपन्स दे। तो यहाँ से भी समझ में आता है कि प्रेसिडेंट जेलेंस्की सच में एक मंद बुद्धि इंसान है जो खुद का ईगो को इतना बड़ा कर दिए हैं कि उनके कारण जो कॉमन सिविलियंस है यूक्रेन का वो सफर कर रहे हैं। और साथ में अगर बात किया जाए तो यहाँ से कोई भी ऐसा सिचुएशन बनता हुआ नहीं दिख रहा जहां पे यूक्रेन किसी भी तरीके से रशिया को हरा दे। और अगर किसी भी तरीके से यूक्रेन को अधिक सपोर्ट मिलता है यूके के द्वारा या यूएस के द्वारा, तो रशिया कम से कम इस चीज को बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करेगा। और शायद यही सबसे बड़ा वजह है कि क्यों यूएस, यूके, जर्मनी प्रॉमिस कुछ और करते हैं और भेजते कुछ और है। यानी कि ऑन पेपर्स तो इतने बढ़ चढ़कर प्रॉमिसेस किए गए थे, जिस प्रॉमिस को पढ़ के ऐसा लगता है कि पता नहीं है कि अगर सच में ये सारे प्रॉमिसेस अगर फुलफिल हो जाएंगे तो रशिया में भी हार जाएगा। लेकिन यूएस को पता है कि अगर वो किसी भी तरीके से एक हद के बाद रशिया को चैलेंज करेगा तो कहीं ऐसा ना हो कि ये वॉर रशिया यूक्रेन से हट के यूएस और रशिया के बीच में हो जाए, जो कि किसी भी तरीके से यूएस कभी भी इस चीज को एक्सेप्ट नहीं कर पाएगा।
और जहां तक बात किया जाए व्लादिमीर पुतिन के बारे में, तो इन्होंने बहुत ही स्पेसिफिकली कहा है कि अगर किसी भी तरीके से कोई भी देश यूक्रेन को लॉन्ग रेंज मिसाइल देता है और अगर उससे किसी भी तरीके से रशिया को नुकसान पहुंचता है तो रशिया डायरेक्टली उस देश के ऊपर अटैक करेगा, क्योंकि वो जो वेपन दिया गया होगा वो देश उसके पीछे रिस्पॉन्सिबल होगा। और इनफैक्ट सभी को पता है कि रशिया मिलिटरीली एक काफी स्ट्रांग देश है और अगर किसी भी तरीके से रशिया इस वॉर में सर्वाइव किया है तो ये इसीलिए कर पाया क्योंकि उसके बहुत बड़े जो पोर्शन है वेपन्स के वो इन हाउस प्रोड्यूस या मैन्युफैक्चर होते हैं। और भले आपको यहाँ पे ऐसा लग सकता हो कि रशिया सिर्फ यूक्रेन से लड़ रहा हो, बल्कि रियलिटी ये है कि लगभग रशिया एक बार में एक साथ में लगभग 30 या 35 देशों से लड़ रहा, जहां पे कंप्लीट तरीके से यूरोपियन यूनियन है, यूएस है और भी इसके साथ बहुत सारे और भी अलग-अलग देश हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.